श्री गणेशाय नमः। Bhakti Bhavna YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भगवान गणेश जी के दस दिन होते हैं, सिद्धि विनायक गणेश चतुर्थी से लेकर के अनंत चौदस तक। यह दस दिन बेहद ही पवित्र माने जाते हैं। इन दस दिनों में भगवान गणेश जी की विशेष कृपा बरसती है। अगर इन दस दिनों में आप भगवान जी की पूजा करते हैं, उपाय करते हैं इच्छा बोल करके, तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। Ganesh chaturthi की ये दस दिन बेहद ही प्रभावशाली हैं और इन दिनों में अगर उपाय किए जाएं, उन उपायों का विशेष लाभ मिलता है। तो आज मैं आपको कुछ उपाय बता रहा हूँ। साथ ही सभी राशि वाले भगवान गणेश जी को कुछ चीज़ का भोग लगा करके जरूर खाएं, इससे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है। लेकिन किस प्रकार से खाना है वो ध्यान से सुनें। सबसे पहले स्नान करते समय जल में गंगा जल डाल के स्नान करेंगे। उसके बाद में प्रतिदिन भगवान गणेश जी के सामने दीपक जलाना है। दीपक में दो लौंग डालनी है। भगवान गणेश जी को दुर्वादल या दुर्वादल का हार समर्पित करना है। उसके बाद में भगवान गणेश जी से प्रार्थना करनी है कि हे गजानन, आप हमारी इच्छा पूरी करें। उसके बाद भगवान के सामने मोदक और पान, मीठा जो पान होता है वो मोदक और एक केले का फल, ये तीन चीज़ें प्रतिदिन भगवान के सामने आपको जरूर रखनी है, जिनको पुत्र की संतान की कामना है। धन प्राप्ति के लिए भगवान के सामने पीली कौड़ी, श्री गणेश यंत्र, श्री यंत्र और साथ ही व्यापार वृद्धि यंत्र, ये तीन यंत्र रखें। भगवान गणेश जी से प्रार्थना करें कि प्रभु हे गजानन, आप हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। फिर आपको एक सौ आठ बार श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः इन मंत्रों का जाप करना है। उसके बाद में भगवान के सामने जो भोग आपने रखा है, प्रसाद रखा है, वह प्रसाद आपको जरूर खाना है। भगवान के सामने रखा हुआ नैवेद्य आपको जरूर खाना है। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी, जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानी आपके दूर होंगे। दोस्तों, बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय है। आपको ये उपाय जरूर करने चाहिए। अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। जब आप उपाय कर रहे हो तो उस समय आपको संकल्प जरूर करना है और पहले दिन से लेकर के लास्ट दिन तक दस दिन आपको प्रसाद खाना है। लास्ट दिन भगवान गणेश जी का विसर्जन होता है। आप दस दिन के बीच में डेढ़ दिन के, तीन दिन के, पाँच दिन के, सात दिन के जैसे बस की हो, आप श्रद्धा के हिसाब से भगवान गणेश जी की स्थापना करें। सारे विघ्नों को दूर करते हैं और पूरे विश्व में यह त्यौहार बड़े ही उत्सव के साथ मनाया जाता है। तो Ganesh chaturthi के बहुत सारे उपाय आप तक पहुंचेंगे। वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।